बहुत बच्चे इस समय कंफ्यूजन में रहते हैं कि इस समय मैं तैयारी करूं नहीं करूं, क्या रहेगा, हो सकता है नहीं हो सकता है। तो क्या हो सकता है या नहीं हो सकता है? देखो, मैं क्लियर पॉइंट बताने वाला हूं। jee advanced के पेपर में आपसे कोई नहीं पूछने वाला आपकी अभी तक तैयारी कैसी है। उस दिन अच्छा कर गए तो काम हो जाएगा। अब सवाल ये है कि इतने कम समय में क्या आप वो अच्छा कर पाओगे? तो आप सभी को पता है jee advanced में जनरल कैटेगरी में भी थर्टी परसेंट पे भी सिलेक्शन हो जाता है और उससे ऊपर जितना स्कोर है रैंक उतनी अच्छी आ जाती है। अब थर्टी परसेंट स्कोर लाने के लिए हमें कितना परसेंट पेपर अटेम्प्ट करने से काम हो जाता है पता है आपको? फिफ्टी परसेंट पेपर को भी अगर हम अटेम्प्ट कर लेना, पचास परसेंट को भी, वो भी सत्तर पचहत्तर परसेंट एक्यूरेसी से, तो हमारा काम हो सकता है। और अगर आपकी कैटेगरी अलग है तब तो काम और भी आसान हो सकता है। तो आप समझ रहे हो कि भाई सारा सिलेबस तो करना ही नहीं है अपने को, इससे हमारा काम आसान हो गया। तो हमें काफी स्मार्टली चलना पड़ेगा अगर हमें बचे हुए समय का यूज करके गेम ऑन करना है, बिकॉज पॉसिबल सब कुछ होता है। ये दिमाग में मेंटल बैरियर है, मतलब दोनों बातें सच है। वो एक बात कही जाती है ना, the one who thinks who can and the one who thinks I can not, both are usually right. तो आप पे निर्भर करता है अब कैसे करोगे वो मैं बता रहा हूं तुम्हें, ध्यान रखना। पहली चीज ध्यान रखना कि jee advanced में जो सवाल आते हैं वो सवाल ना, कई सवाल jee main के अच्छे सवालों के आसपास आते हैं, यानी लगभग jee advanced का टेन परसेंट क्वेश्चंस ऐसे होते, टेन टू फिफ्टीन परसेंट जो एक्चुअल में jee main लेवल के आसपास ही होते हैं, चाहे वो दिखने में थोड़े बड़े लग रहे हो बट आसान होते हैं। बाकी क्वेश्चन टेन फिफ्टीन परसेंट के अलावा इन जनरल उनका level moderate to tough level होता है काफी क्वेश्चंस का। तो ये जो टेन टू फिफ्टीन परसेंट है ये तो हम आसानी से कर सकते हैं। बात गेम आता है जो अगले पंद्रह बीस परसेंट मार्क्स है उसका। तो गेम समझ में आया कि काफी क्वेश्चंस तुम्हें, काफी तो नहीं, टेन टू फिफ्टीन परसेंट क्वेश्चन तुम्हें jee main लेवल मिल जाएंगे। अब ये एक्स्ट्रा फिफ्टीन ट्वेंटी थर्टी परसेंट जो मार्क्स लेकर आने हैं वो कैसे आएंगे, बहुत स्मार्ट चलना पड़ेगा। तो ध्यान रखिए इसमें बड़े सवाल जो होते हैं नॉर्मली उसमें मिक्स्ड कॉन्सेप्ट होते हैं, मल्टीपल चैप्टर्स को मिक्स कर देते हैं। तो होता क्या है, छोटे छोटे तीन चार पांच सवालों को jee main वालों को मिक्स करके वो क्वेश्चन बना देते हैं। तो बस अपने को ऐसे सवालों की प्रैक्टिस करनी है ताकि हमारी प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच बन जाए। बेसिकली बड़ा प्रॉब्लम, जैसे लाइफ में कोई बड़ा प्रॉब्लम आ जाए तो हम कई बार डर जाते हैं, डिप्रेस हो जाते हैं। तो jee advanced एक बहुत बड़ा साइकोलॉजिकल गेम है, माइंड गेम है, जिसमें बड़े सवाल देखते ही बंदा डर जाता है, पहले ही फैल जाता है कि अरे यार एडवांस्ड का क्वेश्चन है। अरे भाई देख तो सही, उसमें छोटे छोटे पांच प्रॉब्लम जुड़े हुए हैं, तो पहले उन छोटे सवालों को सॉल्व कर ले तो बड़ा भी सॉल्व हो जाएगा। तो ये हमें समझना है कि अगर हम वो छोटे छोटे सवाल समझ गए कि इस बड़े सवाल के तीन स्टेप बड़े छोटे छोटे स्टेप्स हैं या चार स्टेप्स हैं, तो काम हमारा हो गया। अब ये काम कैसे होगा, तो उसमें ध्यान रखना। जैसे मान लो किसी बच्चे का अभी तक jee main लेवल का सेवेंटी परसेंट सिलेबस अच्छा है, 70% में मान लेते हैं उसका 30% jee main लेवल पे काफी स्ट्रांग है और 40% मॉडरेट लेवल का है, जिसमें jee main के क्वेश्चन भी कभी होते हैं कभी नहीं भी हो पाते। बाकी 30% हम मान रहे हैं कि उस बच्चे का बिल्कुल ही अच्छा नहीं था, एवरेज था। तो भाई जो एवरेज था उसको तो हम करना ही नहीं है, मतलब ही नहीं है। अब ये जो 70% है इससे ही काम हो जाएगा। कैसे हो जाएगा देखिए, 30% जो आपका स्ट्रांग है ये ऑलरेडी jee main के ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन आप कर लेते हो। इसमें सिंपली और सिंपली आपको क्या करना है, अपने एडवांस्ड के जो कुछ की कॉन्सेप्ट है, 5 साल के पेपर को एनालाइज करो, लास्ट 5 इयर्स के पेपर को एनालाइज करो और उसके बेसिस पे देखो कि किस तरह के सवाल आते हैं और उस तरह के सवालों के हिसाब से उनमें कौन-कौन से की कॉन्सेप्ट पूछे जाते हैं, वो आइडेंटिफाई एक बार कर लिया तो उस तरह के सवालों की पीवाईक्यू जो है उनकी प्रैक्टिस करनी है। और प्रैक्टिस होनी चाहिए क्वालिटी। क्वालिटी का मतलब सॉल्यूशन देख देख के नहीं, सवालों में समय लगाइए, चाहे दिन में कम सवाल करो पर जितने करो पूरी जान लगा के करो। एग्जाम से पहले हर सवाल पे तुम जितना टाइम लगाओगे एग्जाम के टाइम उतना ही समय आपका कम लगेगा। एक बात कही जाती है कि एग्जाम से पहले जितना पेन आप चलाओगे एग्जाम के दौरान पेन उतना ही कम आपको चलाना होगा। तो बात समझ में आई कि क्वालिटी प्रैक्टिस का मतलब क्या है। इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ क्वालिटी क्वेश्चंस करना, इसका मतलब ये है क्वालिटी अच्छे सवालों को क्वालिटी टाइम देना, समय देना, फोकस करना, ताकि आपका ब्रेन डेवलप हो। हो सकता है उसमें 10 में से 3 सवाल ही बने, 7 ना बने, लेकिन जो नहीं बने ना वो भी आपको बहुत कुछ सिखा जाएँगे और आपका ब्रेन डेवलप करेंगे। आप सभी को सबसे पहले तो फुल जोश में लाइक करना है और कमेंट सेक्शन में सभी को लिखना है that I will do 50 quality questions every day. सिर्फ इतना लिखना है, I will do 50 quality questions. अगर रोज आप 40 से 50 पीवाईक्यू करते हो बेटा, तो अभी से लेके 40-45 डेज में दो ढाई हजार हाई क्वालिटी क्वेश्चन कर लिए आपने, तो भाई कोई नहीं रोक सकता तुम्हें jee advanced में। You can do it. Try तो करना बनता है ना अच्छे से भाई। उसके बाद भी अगर युद्ध में हम हार गए कोई बात नहीं, हम लड़े तो सही, और अगर जीत गए तो मौज ही मौज, कहना ही क्या प्रभु का, कुछ भी हो सकता है बेटा। अब ये जो मॉडरेट बचा, मॉडरेट में क्या होगा, हमें अपने कॉन्सेप्ट में सुधारने में समय ज्यादा लगाना पड़ेगा, यानी इसमें हमें इजी क्वेश्चंस भी खूब सारे करने पड़ेंगे और एडवांस्ड की कॉन्सेप्ट्स भी हमें करने होंगे। फिर बात आएगी इसमें भी वही क्वालिटी प्रैक्टिस की। याद रखिए बड़े सवालों को कैसे अटेम्प्ट करते हैं, जैसे मैंने थोड़ा आइडिया दिया, पर जब टीचर्स एडवांस से रिलेटेड क्वेश्चंस कराते हैं, कॉन्सेप्ट्स कराते हैं, तो उनकी प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच को अंडरस्टैंड करना बहुत जरूरी है कि वो सवालों को कैसे अटेम्प्ट करते हैं। अभी के लिए फास्टेस्ट वे ये है कि भाई जो टीचर्स जिस अप्रोच से सवाल करा रहे हैं, आप उसी अप्रोच को दिमाग में लगा के अंडरस्टैंड करें उस थॉट प्रोसेस को। This is the fastest way. बाकी कुछ सवालों में जब आप खुद फाइट मारोगे तो आपका खुद का भी problem solving approach naturally evolve होगा, क्योंकि एक सवाल को सॉल्व करने के बेटा अलग-अलग तरह के तरीके होते हैं। अब ये सब करने के बाद कॉन्फिडेंस आपका तभी आएगा जब तुम मॉक टेस्ट में अच्छा परफॉर्म करोगे। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, मॉक टेस्ट बहुत सारे चमत्कारी अवेलेबल होते हैं, मतलब ऐसे भी होते हैं जो रेलेवेंट नहीं होते, तो उनको देके हमारा कॉन्फिडेंस बहुत लूज हो सकता है। तो इट इज़ बेटर कि हम प्रीवियस ईयर पेपर्स को एज अ टेस्ट दें, ये सबसे अच्छा तरीका है। नहीं तो आप atp star की जो टेस्ट सीरीज है AOTS, उसको ले सकते हैं, है ना। अच्छा, आप में से जो बच्चा ये सारी मेहनत खुद नहीं करना चाहता, इन द सेंस वो चाहता है कि सर मुझे प्रीवियस ईयर पेपर्स का एनालिसिस भी मिल जाए, एक्सपीरियंस टीचर्स भी मिल जाए, जो एडवांस्ड के की कॉन्सेप्ट्स भी करा दें, थ्योरी भी करा दें, प्रैक्टिस भी करा दें, प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच भी बना दें, मैं तो बस सिर्फ उनकी बात सुन के आगे चलता रहूँ, तो वो सभी बच्चे हमारे क्रैश कोर्स में आ जाइए, जिसका नाम है RCC। इंडिया का पहला ऑनलाइन क्रैश कोर्स था ये jee advanced के लिए। तो आप समझ रहे हैं कितना अमेजिंग रह चुका है। हर साल हंड्रेड्स ऑफ स्टूडेंट्स इसका फायदा उठा के jee advanced क्लियर, क्लियर करते हैं। तो इसका हिस्सा बन जाना, वेबसाइट पे और ऐप पे लॉगिन करना और वहां पे स्टार बैचेस सेक्शन में आपको RCC बैच मिल जाएगा और उससे, उससे आप अपनी जर्नी स्टार्ट कर देना, तैयारी शुरू कर देना। ठीक है बेटा, चलिए फिर आई थिंक इस वीडियो से आपको हेल्प जरूर मिली होगी, तो लाइक तो बनता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care and keep doing well. Love you all.